पुराने दोर में जब हम जाते थे लोगों के पास में तो वहां पे जाकर के लोगों के साथ जो है अपनी बाचित शुरू करते थे और उनको बताते हैं कि सर हमारे पास एक कंपनी आई है और इस तरीके से यह ऐसा है वैसा है काम इस तरीके से काम है इसमें आपको यह करना प पड़ेगा वो करना पड़ेगा तो इस तरीकिये से जो हम लोगों को बताते हैं तो बहुत सारे लोग हमसे दूर हो जाते हैं क्योंकि इस टाइप के जो लोग होते हैं वो यह समझते हैं कि यह तो इसी टाइप की जो है इसी टाइप का पैटर्न है और इस पैटर्न पे जो है आप जरूर्ड करिए, अगर आप उस trick को फ़ोलो कर लेते हैं, तो 100% जो है, आप अपने potential customer, जो भी अंजाल लोग है उनको भी आप potential customer में सामिल कर सकते हैं, जिनको आपने ना तो कभी देखा, ना कभी जाना कर, ना कभी मिले, कभी trend में मिल लिए, कभी बस में मिल लिए, कभी मैंट रो में मिल लिए, तो ऐसे लोगों को भी आप एक as a potential customer के रूप में भी आप शामिल कर सकते हैं, तो आपको कौन सी ट्रिक अपनानी है, वो मैं आपको 100% यहां पर बताने वाला हूँ, उस चीज़ को आप जरूर अप्लाई करिए अपनी ला तो हमारा ओमेल है, उसकी क्या क्या features हैं, और क्या क्या चीज़े हैं, आज मैं आपको एक real example देता हूँ, अभी NSDL करके एक संस्ता है, जो की pen card बनाने का काम करती है, वहाँ पे मैं अपने एक वेक्टी के साथ गया, और उनको pen card बनाना था, उनकी email ID नहीं थी, उनसमें, ज वहाँ पे एक email ID जरूर मांगी जाती है, आपका नाम, first name, last name, address, mobile number सक कुछ mention करने के बाद में, वहाँ पे email ID आपको जरूर देनी होती है, जिससे कि कोई भी संस्ता होती है, तो आपको वहाँ पे contact कर सके, या आपको वहाँ पे mail कर सके, तो वहाँ पे सबसे ज़ादा, सबस Baekyan abundi, मैंने अपनी email ID को वहाँ पे mention किया, अपनी email ID को mention करने के बारे में एसे remove कर आया, और उनका मैंने एक नया email ID वहाँ पे create करवाया, जिनका back card यह बनना था, तो वहाँ पे मैंने उनको एक नया OML ID create करवाया और OML ID फिर उनका जो as a customer होगा create हुआ तो as a customer create होने के बाद मा OML ID उनका create हो गया तो मैंने उनहीं का वहाँ पर अपना उनका OML ID वहाँ पर fill करा दिया और अपना महां से मैंने cut वा दिया क्यांकि पहले तो मैंने अपने भरवाय था लेकिन मुझे ध्यान आया कि इनको customer बना देते हैं और इनका OML ID यहाँ पर fill करा देते हैं और इनको बाद में सारी जानकारी हम दे देंगे तो यहाँ पर जब हमने उनका OML ID fill कराया तो जो वहाँ पर NSDL में जो बैठे हुए थे जो उनको बता सकें कि यह किस tag की OML address है तो जब मैंने उनको इसके बारें बताया कि एक IT सेक्टर की एक बहुती new company जो अभी जो है लाँच हो रही है बहुत सारे product अपने साथ लेके आ रही है जिसमें हमारे OML होगे Onet होगे social media के बहुत सारे platform के ICP product है और इसके लावा हमारा video conference का डूल भी है तो उनने मैंने उनको OML के कुछ features के बारे में बताया जाता नहीं कुछ चुनिंदा ऐसे features के बारे में बताया जो कि शायद अभी तक कहीं पर भी ऐसे features नहीं है तो बैसे तो वह लोग mail का इस्तेमाल करते ही करते हैं क्योंकि जब कभी भी उनके पास कोई भी काम आता है कोई भी mail आता है या कोई भी information आती है तो mail के through ही आती है तो जब मैंने उनको 2-3 चीज़े बताएं कि इसमें हम अपना folder create कर सकते हैं number one अगर कोई भी आपके different types के mail वगर आते हैं तो आप उनको folder में create कर सकते हैं उस पर लॉक लगा सकते हैं ताकि कोई भी उसको open ना कर सके दूसी चीज मैंने इनको यहां पर यहां पर हमारा एक video mail का भी option है अगर आप लिखने में ज्यादा speed नहीं आपकी तो आप बोल करके भी video का video record करके भी आप किसी को भी mail कर सकते हैं तो यह video mail की सुपधा जो उसके अंदर है वह बहुत ही जादा लाजवाब है तो उनको यह बहुत अच्छा लगा उसके अलावा पिर मैंने उनको एक और चीज बता है यहां पर speech to text का एक option है हमारे mail के अंदर वो मैंने आपको उनको बताया कि आप अपना earphone लगाए laptop में और उसको बोलना शुरू कर दीजिए जो आप 10 minute में अगर कोई भी typing करते हैं वो आप 1 minute में typing यहां पर आपकी वो पूरी-पूरी text summary है वो पूरी हो जाती है तो दो-तिन चीज़ा जब मैंने उनको बताएं कि ओमिल की यह सारे के सारे features हैं तो बहुत जादा उनको अच्छा लगा और बहुत जादा उनको पसंद भी आया और फिर मैंने उनको open करके भी दिखाया कि इ बहुत सारे features के चेक किये तो इस तरीके से वहां पर मुझे एक मौका मिल गया एक customer बनाने का तो इस तरीके से हम अन्यान व्यक्ति को भी जो एक as a potential customer के रूप में यहां पर सामिल कर सकते हैं और जब धीरे-धीरे करके वो potential customer के रूप में आ जाते हैं तो आगे की जो भी process ह प्रोती है company के अंदर किस तरीके से credit आएंगे किस तरीके से revenue आएगा किस तरीके से use करने से भी free में यूज करने से भी अगर यहां पर फायदा होता है तो वो आगे की process अपने भी करेंगे तो यहां पर इस तरीके से इस trick को अपना करके भी आप अपने बहुत सारे अंजान करें ताकि जब सामने वाला व्यक्ति पढ़ेगा उसके लिए तो कुछ ना कुछ आप से जरूर पूछेंगे और आपको ओमेल के कुछ ऐसे features आपको पता होने चाहिए उस समय जो कि किसी भी mailing system के अंदर ना हो किसी भी email address के अंदर वो ऐसे system ना हो तो वो आपके कुछ features जो करके आप उनको check भी करा सकते हैं तो यह एक बहतरिन तरीका है बहतरिन ट्रिक है जिसके बादियम से आप अपने इस email को अपने ecosystem को अपने जो on passive को है बहुत अच्छी तरीके से represent कर सकते हैं जो I hope आपको समझ मा गया होगा कि आपको किस तरीके से represent करना है किस तरीके से संधाने की कोशिस करो और अपने तरीके से जो भी आप knowledge है आप उनको बताने कोशिस करो ताकि वो लोग आपकी ecosystem में आसानी से आ जाएं तो फिर आप उनको भीजिए अपनी affiliate link उसके बाद उनका registration कराईए और उसके बाद registration करा करके वो फटापर से आपकी ecosystem में शामिल हो जा इन सारे चीज़ों को जरूर discuss कीजिए जिससे की वो भी जो है अपने बहुत सारे customer को जो है इस तरीके से लेके आ सके अपने user panel के अंदर अपने अपने आपके साथ तब तक अपना ख्याल रखें और पहरी बार मिले चैनल पर है चैनल को subscribe जरूर कर लेना और इस वीडियो को like जरू कर देना subscribe करना या मत करना लेकिए like जरू कर देना because like करने से थोड़ा असानेक खौसला बढ़ जाता है और ज्यादा encouragement आ जाती है ओके मिलते हैं एक विल्यों के अंदर थैंक यू सो मच एवनाइस दे वी आर सुनेट तो गुनेट